हेलो एवरीवन, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे परमाणु और अणु के बारे में, मतलब एटम्स और मॉलिक्यूल्स के बारे में हम समझेंगे। सो, परमाणु से समझ आ, से पहले समझने से पहले हमने पिछली क्लास में मैटर के बारे में समझा था और हमने फिर समझा था कि अलग-अलग चीज़ें कैसे आपस में मिलती हैं। तो आज की क्लास में हम समझेंगे कि ये जो मैटर है, ये मैटर के अंदर ऐसी और क्या खूबियाँ हैं, ऐसी और क्या क्षमताएँ हैं जिसकी वजह से हमारे आसपास इतनी सारी नई-नई चीज़ें मौजूद या पाई जाती हैं और उन चीज़ों से हम और नई चीज़ें बना लेते हैं। तो हम समझेंगे कि इस मैटर के अंदर विच हैज़ स्पेस, जिसके पास जगह भी होती है और अपना खुद का मास भी होता है। ये हमने पिछली क्लास में और उससे पिछली क्लास में भी पढ़ लिया है। अब हम इस मैटर के अंदर की तरफ चलेंगे और जानेंगे कि इसके अंदर क्या है, किन चीज़ों से बना है। तो हम केमिस्ट्री में भी यही पढ़ते हैं कि कोई भी चीज़ या कोई भी पदार्थ किन चीज़ों से मिलकर बनी है और उससे कैसी और नई चीज़ें उत्पन्न होती हैं। सो, हम एटम्स के बारे में पढ़ेंगे और पढ़ेंगे कि अणु क्या होते हैं और कैसे कैसे ये नई चीज़ें बनाते हैं। सो, हमने पढ़ा था कि जो मैटर है या पदार्थ है ये बनता है छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर, मतलब छोटे-छोटे एटम्स से मिलकर, छोटे-छोटे परमाणु से मिलकर ये चीज़ें बनती हैं। अब ये कैसे बनती हैं और ये हमें किसने बताया कि ये मैटर या कोई भी पदार्थ के अंदर बहुत सारे परमाणु होते हैं, ये हमें बताया है हमारे बहुत ही इंडियन फिलोसोफर्स ने, बहुत सारे मिलकर इन्होंने काम किया और जाना कि ये परमाणु की खोज करी और परमाणु के बारे में जाना कि ये कैसे एक दूसरे से अलग है। तो सबसे पहले हमारे इंडियन फिलोसोफर महर्षि कणाद आए और उन्होंने एटम के बारे में, परमाणु के बारे में खोज खोजना शुरू किया और वो इस तात्पर्य से आगे चलते गए क्योंकि उनको हर चीज़ अलग-अलग नज़र आ रही थी। तो उन्होंने हमें खोज करके बताया कि जो ये परमाणु होते हैं ये बहुत ही छोटे होते हैं, अपने अपने साइज में बहुत छोटे पार्टिकल्स होते हैं, बहुत ही छोटे पदार्थ होते हैं जिनको हम परमाणु बोलते हैं। फिर उसके बाद हमारे पाकुदा कत्यायन आए, उन्होंने भी ऐसा ही चीज बताया कि ये जो हमारे परमाणु है, ये परमाणु हमारे एक करके नहीं जिंदा रह सकते। ये हमारे अर्थ पे, हमारे पृथ्वी पर अगर इनको टिके रहना है, अगर इनको कोई अपना अस्तित्व मौजूद रखना है हमारे पृथ्वी पर, तो इनको सहायता लेनी पड़ेगी और परमाणुओं की, तभी इनको मिलकर या कोई नई चीज या कोई अच्छी बड़ी चीज जो एग्जिस्ट कर पाए, जो जी पाए हमारे अर्थ पर, हमारी पृथ्वी पर। तो ये पाकुदा कत्यायन ने बोला। फिर उसके बाद और भी अलग कंट्री के फिलोसोफर्स आए, उन्होंने भी ऐसा ही बोला कि ये जो मैटर है ये मिलकर बना है एटम से, मतलब परमाणु से, और ये अकेले स्थित नहीं हो सकता, अकेले इसका कोई भी वजूद नहीं है, इसको और एटम्स की जरूरत लगेगी आपस में इसको संयोजन बनाने के लिए, और इसकी वजह से ही कोई भी हमारा पदार्थ है वो सही रह सकता है, वो स्वस्थ रह सकता है और उससे हम बहुत सारी चीज बना पाएंगे। तो ये हमारे कुछ तरकीबें निकाली गई थी और ये हमारी है हिस्ट्री, हमारे जो इंडियन फिलोसोफर्स ने निकाल कर बनाई, जिसको हम ये भी बोल सकते हैं कि र-, परमाणु की खोज कैसे करी गई। तो परमाणु की खोज सबसे पहले महर्षि कणाद ने करी, जिन्होंने नाम दिया कि जो मैटर है वो बना है छोटे-छोटे पदार्थ से, छोटे-छोटे परमाणुओं से मिलकर, जिनको हम एटम्स बोलते हैं। फिर उसके बाद करी गई खोज, उसके बाद उसी खोज को और यूज करते हुए पाकुदा कत्यायन आए और उन्होंने बोला कि ये इनको एक दूसरे की जरूरत पड़ेगी, ये एटम्स जो हैं, ये परमाणु जो हैं, ये आपस में कंबाइन करेंगे, साथ मिलेंगे और तभी इनका वजूद एग्जिस्ट कर पाएगा, स्थित हो पाएगा हमारी पृथ्वी पर। तो ये खोज करी गई थी हमारे इंडियन फिलोसोफर्स ने। अब जब इनका हमें स्थित बनाना है और इनको हमें इस्तेमाल करके नई चीजें हमने बनानी है इन मैटर से रिलेटेड या इन पदार्थ से रिलेटेड, तो काफी सारे हमारी इंडियन फिलोसोफर्स और बाहर के भी, इंडिया, इंडिया के बाहर के भी फिलोसोफर्स ने कुछ नियम बनाए। वो क्या नियम बनाए हम वो सब भी समझते हैं। अगली हमारे टॉपिक ही यही है, सो सब लिख लीजिए अपनी अपनी नोटबुक्स में। हमारा है, अब हम समझेंगे लॉ ऑफ, हमारे कुछ नियम हम समझेंगे, रासायनिक संयोजन के नियम, कि कैसे ये सारी चीजें आपस में मिलती हैं, जुड़ती हैं। तो सबसे पहला लॉ हमारा किया गया है, सबसे पहला जो नियम है उसका नाम हमने दिया है law of conservation of mass. इसके तहत ये साबित हुआ कि जो भी मैटर का मास होगा वो ना ही हम तोड़ सकते हैं, ना ही हम उसको नया बना सकते हैं। जितना भी मास किसी भी रासायनिक संयोजन के लिए ज़रूरत रहेगा वो उतना ही रहेगा, ना बढ़ेगा और ना ही वो कम होगा। सो, आप सब लिख लीजिए इसके तहत, इस नियम के तहत, मास कैन नीदर, मास ना ही हम उत्पन्न कर सकते हैं और ना ही हम उसको खत्म कर सकते हैं किसी भी रासायनिक योजना में। तो आप सब ये लिख लीजिए, ये हमारा पहला नियम बना। और इसकी हम एक रासायनिक की जो रिएक्शन है हम वो भी लिख लेते हैं। दो चीजें अगर आपस में जुड़कर बनी तो उनको हम बोलते हैं रिएक्टेंट्स, और जो चीजें नई उत्पन्न हुई उनको हम बोलते हैं प्रोडक्ट्स। तो हम देखेंगे कि जितना भी मास लगा आपस में जुड़ने के लिए और जितना नया मास पैदा हुआ, उत्पन्न हुआ, उन दोनों, वो दोनों हमेशा बराबर ही रहेंगे। ये हमारा पहला नियम बनकर सामने आया, which is law of conservation of mass. तो अब हम चलते हैं दूसरे नियम की तरफ और उसका नाम है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रपोर्शन। अब इस नियम के तहत ये खोज हुई कि कभी भी कोई भी रासायनिक हम तत्व लेंगे, उसमें जो भी जितने भी तत्व होंगे वो एक ही या किसी ना किसी प्रक्रिया में मौजूद होंगे बाय मास। सो कोई भी हम रासायनिक, कोई भी हम केमिकल सब्सटेंस लेते हैं तो जो एलिमेंट्स उसके अंदर होंगे जिनकी वजह से वो सारी रासायनिक योजना करी जा रही है, वो एक ही प्रपोर्शन में पाई जाएगी बाय मास। तो ये है हमारा दूसरा नियम, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रपोर्शन। जैसे अगर हम कुछ एग्जाम्पल पढ़ें, जैसे अगर हमने पानी को चुना तो जितना मास, जितना रेशो मास का हाइड्रोजन का लगा, ठीक है, और हमारा जो ऑक्सीजन का लगा वो हमेशा बराबर ही रहेगा, फिक्स ही रहेगा, उतना ही रहेगा। जैसे इस केस में हमारा वन इस टू टू है, एट है रेशो, ठीक है। तो ये लॉ हम कहीं पे भी चेक कर सकते हैं और एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ये सारे नियम हैं। तो इन्हीं नियम को आगे यूज करते हुए हमारे कुछ डाल्टन जो साइंटिस्ट थे, जॉन डाल्टन, उन्होंने भी अपनी कुछ खोज करी और उन्होंने भी कुछ इजाद किया इन मैटर में, इन पदार्थों में। उन्होंने भी यही बोला कि जो मैटर है अब हम नेक्स्ट लिख लेते हैं। अब हम पढ़ने वाले हैं जॉन डाल्टन की आविष्कार या जॉन डाल्टन ने क्या-क्या खोज करी एटम से रिलेटेड। जॉन डाल्टन ने सबसे पहले ये कहा कि जो पदार्थ है हमारे, कोई भी परमाणु है, वो बने हैं हमारे परमाणु से मिलकर, वो सारे छोटे-छोटे परमाणुओं से मिलकर बने हैं और ये परमाणु ना ही क्रिएट कर सकते हैं और ना ही हम तोड़ सकते हैं, ना ही हम इनको खत्म कर सकते हैं। और ये सारे जितने भी परमाणु हैं वो अलग-अलग, अगर हम किसी भी अलग-अलग पदार्थों की बात करें तो हर पदार्थ में अलग तरीके से मौजूद है, उनका साइज अलग है, उनका मास अलग है, डिफरेंट साइज है, अलग साइज है, अलग मास है। और अगर वो आपस में जुड़ते हैं और नई प्रॉपर्टीज बनाते हैं तो वो भी सबकी डिफरेंट ही होगी, अलग ही होगी। तो जितने अलग-अलग चीजें हम देखते हैं तो सब, सब अलग-अलग परमाणुओं से मिलकर बनी है। फिर उसके बाद ये भी बोला कि जो भी आपस में ये मिलकर बनाते हैं वो एक पर्टिकुलर रेशो होती है और उसी के तहत वो आगे नया सब्सटेंस बनाते हैं। ठीक है, अब हम चलते हैं इन्हीं को लेकर, एटम्स को ही लेकर, और हम नई चीजें आविष्कार करते हैं। जब एटम्स का, जब परमाणु की खोज हो रही थी तो उससे पहले हमने समझा कि ये जो एटम्स हैं ये किसके अंदर हैं, ये अंदर हैं किसी तत्व के, और ये तत्व मिलकर बनाते हैं मैटर। तो किसी भी मैटर में, किसी भी पदार्थ में अलग-अलग तत्व मौजूद होती हैं। तो हमने यहाँ पे एक टेबल बना दी है। सबसे पहले मैटर, मैटर में अलग-अलग तत्व मौजूद होते हैं और ये अलग-अलग तत्व के अंदर होते हैं अलग-अलग परमाणु। तो ये हमारी एक टेबल बनकर आ गई है। हमने पिछली क्लास में मैटर तो समझ लिया, इस क्लास में अब हम एलिमेंट और थोड़ा सा एटम्स के बारे में जानेंगे। एलिमेंट का मतलब होता है तत्व। अब अभी तक हमारे पूरे पृथ्वी से हमें 118 तत्व मिले हैं। हमारे पास कितने तत्व हैं अभी तक? 118। अब वो जो 118 तत्व हैं वो हमने, वो साइंटिस्ट ने ऐसे जगह रख दिए हैं सो that कि हम उसको कभी भी ना भूलें, क्योंकि हमें उनको अलग-अलग जगह पर यूज करना है, इस्तेमाल करना है, उसको हम अलग-अलग जगह से हम उसको यूज करके नई चीजें और बना पाएं। तो इसी वजह से हमें इन सारे तत्वों के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए कि उसके अंदर कितने परमाणु हैं, वो कैसे कंबाइन करेगा, कैसे वो मिलेगा जुलेगा, कैसे वो नई चीजें बनाएगा। तो हमें उसके बारे में सारे प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए। अगर हमें प्रॉपर्टीज पता होंगी तभी हम उसको नया और बना पाएंगे और या और नई चीजें हम बना पाएंगे। तो अब इन 118 तत्वों को एक जगह पे रखना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो हमारे साइंटिस्ट ने क्या किया, एक पीरियोडिक टेबल बनाई जो आप थोड़े हाई ग्रेड्स में आके अगले साल पढ़ेंगे। तो ये जो पीरियोडिक टेबल है इसके अंदर 118 तत्व रखे गए हैं और ऐसे रखे गए हैं कि हमें पता चलता रहे कि कौन आपस में एक दूसरे से थोड़ा बहुत सिमिलर है, तो हम एक जगह की जगह दूसरा तत्व भी इस्तेमाल कर सके अपने रिएक्शन में, अपने सारे खोज करने के लिए, अपने रासायनिक खोज के लिए। तो इसलिए हम पीरियोडिक टेबल के थ्रू सारी तत्वों को अच्छे से पहचान पाते हैं। तो अब जो हमारी खोज हुई तत्वों की, वो कैसी खोज हुई? उनके नाम रखे गए। अब नाम कैसे रखे गए? जिसके, जिसने जिसने खोज करता गया वो उनको नाम देता गया। अब वो नाम याद रखना बहुत मुश्किल का काम हो गया था। जैसे किसी तत्व का नाम है हाइड्रोजन, किसी तत्व का नाम है मैग्नीशियम, किसी तत्व का नाम है sodium, phosphorus, calcium, chlorine, bromine, कितने बड़े-बड़े नाम दिए गए हैं। तो यहाँ से हमारे जो अलग-अलग साइंटिस्ट हैं उन्होंने सोचा कि हम इनको याद कैसे करेंगे, हम इनको इस्तेमाल कैसे करेंगे, हमें हमेशा ही नई-नई चीजें लिखनी पड़ेंगी, हमेशा ही बड़ी-बड़ी चीजें लिखनी पड़ेंगी, भले ही हम उसको रासायनिक की खोज में यूज कर रहे हो, कहीं पे भी इस्तेमाल कर रहे हो, हमें इनके सारे बड़े-बड़े नाम बार-बार लिखने पड़ेंगे और जिससे हमारा बहुत ही, अ, जो टाइम है वो वेस्ट होता चला जाएगा। तो हमारे जॉन डाल्टन ने कुछ-कुछ हमारे लिए नाम देना शुरू करा। अगर हम इनको, इन सारे एलिमेंट्स को अलग-अलग नाम से याद रखेंगे तो हमारे लिए थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो अब हम थोड़ा सा समझते हैं कि हमने इनके कैसे-कैसे नाम देने शुरू करे। तो जैसे हाइड्रोजन का नाम इस चीज से समझने लगे कि अगर हम एक गोला बनाएंगे और गोला के अंदर एक बिंदु डाल देंगे तो वो बन जाएगा हमारा हाइड्रोजन, ये बन जाएगा हमारा फॉस्फोरस, तो ऐसे ऐसे हम इनको पह, इस पहचान से हम याद रखने लगे कि अगर हम ये बनाएँगे तो ये फॉस्फोरस है, ऐसे गोल के अंदर सी लिख देंगे तो वो कॉपर है। ऐसे गोल के अंदर अगर हम चारों तरफ निशान बनाएँगे और सन, बीच में जी लिख देंगे तो उसका नाम बन जाएगा गोल्ड, ये गोल्ड एलिमेंट है हमारा। ऐसे ही सल्फर का होता है। ऐसे ही बहुत सारे सिंबल्स बनाए गए। गोल के अंदर एल लिखोगे तो वो हमारा लेड हो जाएगा, फिर प्लैटिना हो जाएगा। ऑक्सीजन हमारा सबसे आसान है, बस हमें गोला बनाना है, उसके अंदर हमें कुछ नहीं रखना। गोले के अंदर आई तो वो आयरन हो जाएगा, एस तो वह हमारा सिल्वर हो जाएगा। अब हमारा सोडियम भी आता है, सिल्वर भी आता है। एक नाम से कितने सारे, शुरुआत वाला जो हमारा लेटर है उससे कितने सारे हमारे पास नाम शुरू होते हैं, तो इससे तो बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होनी शुरू हो जाएगी और हम भूलते चले जाएँगे और हमें इतने सारे 118 के तत्वों को हमें याद रखना पड़ेगा कि किसका क्या नाम है, किसका क्या सिंबल है, तो ये तो मुश्किल होता चला जाएगा। फिर अब हमने क्या सोचा, फिर हमारे साइंटिस्ट ने सोचा कि अगर हम कोई रूल सेट करें और उन रूल्स के तहत, उन नियम के तहत अगर हम उन एलिमेंट्स को, उन तत्वों के नाम बनाएँ तो हम कभी नहीं भूलेंगे। जैसे जो सबसे पहले इजाद हुए, जो सबसे पहले उत्पन्न हुए, उनको तो हमने हमारे पूरे नाम के फर्स्ट लेटर से डिनोट करना शुरू कर दिया। अब जो बाद में शुरू हुए, बाद में इजाद हुए, अब यहाँ पे क्या हुआ, एच तो ऑलरेडी हमारा बन चुका है हाइड्रोजन के लिए। अब हम क्या करेंगे, हम दूसरे लेटर की तरफ जाएँगे और हम कैपिटल एच, बड़ा एच और छोटा ई बनाएँगे। कभी भी हम ऐसे नहीं लिखेंगे, ये हमारा गलत सिंबल है। हमारा सही सिंबल हमेशा पहला लेटर वो हमारा बड़ा रहेगा, उसके बाद जितने भी लेटर आएँगे वो हमारे छोटे ही फॉर्म में रहेंगे। तो कार्बन पहले हमारा इजाद हुआ था तो हमने उसका नाम सी रख दिया, कॉपर बाद में आया तो इसलिए हमने उसका नाम सी यू रख दिया, फिर कोबाल्ट आया, तो ऐसे करके बहुत सारे हमारे नाम आए। तो हमने फर्स्ट या फर्स्ट लेटर से हमने उसको लिखना शुरू कर दिया। अब कहीं-कहीं ऐसे भी थे जो फर्स्ट और सेकंड, जो पहला और दूसरा भी सेम थे, जैसे हमारा मैंगनीज हो गया और हमारा मैग्नीशियम हो गया। तो आप देखो कि हमारा पहला दूसरा सेम है, एम ए एम ए, तो हमने मैंगनीज को हमने एम एन लिख दिया और मैग्नीशियम को हमने कैपिटल एम और स्मॉल जी, छोटा जी लिखना शुरू कर दिया। तो हम पहले दूसरे को छोड़ के पहला और तीसरा लिखने लगे। तो ये कुछ नियम बनाए हमारे साइंटिस्ट ने कि जिससे आसान हो जाएगा कि हमें पूरा पूरा नाम नहीं लिखना पड़ेगा और ना ही इतने सारे सिंबल याद करने पड़ेंगे, हम इस नाम से हम याद रख पाएंगे। अब कुछ हमारे लैटिन के भी नाम आए, जैसे सोडियम को हमें लैटिन नेम दिया था नेट्रियम। सो नेट्रियम का हमने पहला दूसरा वर्ड ले लिया जिसको हमने Na बोला। पोटेशियम का हमारा बना के, जिसको हम केलियम कहते हैं। आयरन का हमारा बना फेरम, जिसको हम Fe के नाम से जानते हैं। गोल्ड का हमारा बना Au, क्योंकि उसका नाम ऑरम है, और अर्गेंटम हमारा सिल्वर हो गया, तो सिल्वर को हमने बोल दिया Ag। इसी तरीके से आप बहुत सारे तत्वों के नाम याद करेंगे और उनके हम सिंबल से पहचानेंगे। तो ये हो गया कि ये कैसे नाम आए, इनके कैसे नाम दिए गए और सोचे गए हमारी आसानी के लिए। सो, अ, इसका मतलब है कि हम इतना ज्यादा आसान हो जाएगा इनको सिर्फ और सिर्फ नाम से, पूरे नाम की जगह हमने छोटे नाम से याद करने की जगह। अब हम चलते हैं हमारे जो हमने नियम पढ़े थे, रासायनिक संयोजन के नियम, उनमें हमने पढ़ा था कि ये जो हमारे परमाणु हैं, ये परमाणु हमारे अकेले मौजूद नहीं हो सकते, इनको किसी के साथ जुड़ना पड़ेगा। तो अब हम जानेंगे कि ये जो हमारे तत्व हैं ये हमारे पृथ्वी पर कैसे आपस में जुड़े और हमारे लिए पदार्थ पैदा करें। तो इनको आपस में जुड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी ये एग्जिस्ट कर पाएंगे हमारी पृथ्वी पर। जब ये दोनों हमारे पदार्थ, दो या दो से ज़्यादा पदार्थ आपस में मिलेंगे और अगर ये मिलते हैं हमारे रासायनिक संयोजन की वजह से, तो इनको हम बोलते हैं, हमारे जो उत्पन्न होते हैं उनको हम बोलते हैं अणु। और हम ये इसलिए करते हैं तभी वो हमारे पृथ्वी पर एग्जिस्ट कर पाए। तो इनको हम रासायनिक संयोजन की वजह से उत्पन्न करते हैं और ये हमारे उत्पन्न होने के बाद हम बनाते हैं अणु। तो हमारे परमाणु से हमारे अणु बन गए हैं अगर हम इनको रासायनिक संयोजन से आपस में मिलाते हैं। तो अब हम ये इन्हीं के बारे में और चीजें आगे पढ़ती हैं। तो जो हमारा अणु है ये हमारे एलिमेंट का, हमारे तत्व का सबसे छोटा भाग है जो अपने आप इंडिपेंडेंटली आजादी से स्थित हो सकता है, एग्जिस्ट हो सकता है। अब हम इनके बारे में कुछ-कुछ पढ़ते हैं।
तो सब हेडिंग लिख लीजिए, अणु। तो अणु जो है दो तरीके से स्थित होते हैं। एक हम बनाते हैं तत्व के अणु और दूसरा हम बनाते हैं कंपाउंड के अणु। जो हमारे तत्व के अणु होते हैं उसमें बिल्कुल सेम ही, बिल्कुल हमारे सेम ही तरीके के हमारे तत्व, हमारे जो परमाणु हैं वो पाए जाते हैं। लेकिन कंपाउंड में जो हमारे अणु के जो कंपाउंड होते हैं वो उसमें हमारे अलग तरीके से परमाणु पाए जाते हैं और हमारे जो एलिमेंट में, हमारे जो तत्व में परमाणु पाए जाते हैं वो बिल्कुल आपस में सेम होती हैं। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल देखें तो हमारा जो अणु है O2, अब O2 हमारा इसलिए बना, ऑक्सीजन है ये हमारा, ऑक्सीजन ओ सिंगल एटम हमारा नहीं एग्जिस्ट कर सकता, इसी वजह से हमने दो ऑक्सीजन एटम को रासायनिक संयोजन से मिलाया और हमने एक अणु बना दिया जिसको हम कहेंगे वन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल। एक ऑक्सीजन का अणु हमने बना दिया इनको रासायनिक संयोजन से मिलाकर। अगर हम, ये हमारा हुआ मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट का एग्जाम्पल, और अगर हमने मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड की बात करनी है तो हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। इसका एग्जाम्पल हम H2O ले सकते हैं, NH3 ले सकते हैं। तो इसमें अगर हम देखते हैं कि हमारे जो परमाणु मिले गए हैं उसमें H2O बनाने के लिए हमारे दो हाइड्रोजन परमाणु मिले गए हैं और एक ऑक्सीजन परमाणु मिले गए हैं। ये दोनों आपस में रासायनिक संयोजन की वजह से मिले हैं और इन्होंने बना दिया है H2O, जो ये एग्जिस्ट कर सकता है हमारी पृथ्वी पर। इसी तरीके से हमारा NH3 एक नाइट्रोजन तीन हाइड्रोजन परमाणु के साथ मिलकर, रासायनिक संयोजन के साथ मिलकर हमारा जो है अणु बनाया है और उस अणु को हम बोलते हैं कंपाउंड अणु। तो ये हमारे बन गए हैं मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट और मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड, जो हमने दो प्रकार के पढ़ लिए हैं। अब हम आगे चलते हैं और हम इन्हीं परमाणु से बनाते हैं परमाणुता, जिनको हम बोलते हैं एटॉमिसिटी या परमाणुता। अब ये क्या होता है, इसमें जो हमारे जितने भी परमाणु लगे गए हैं एक हमारे अणु बनाने के लिए, उसको हम कहते हैं परमाणुता। मतलब एक हमारे मॉलिक्यूल को बनाने के लिए जितने भी एटम्स बने हैं, लगे हैं, उसको हम कहते हैं परमाणुता। जैसे ये है एक हमारा परमाणुता है, ये एक हमारा अणु है, ये एक हमारा अणु है, ये एक हमारा अणु है। तो इनको, इन मॉलिक्यूल्स को बनाने के लिए कुछ कुछ हमारे परमाणु लगे गए हैं। अब कितने लगे गए हैं उसको हम कहते हैं एटॉमिसिटी। अब जैसे दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन लगा है तो ये बन गए तीन हमारे एटम, मतलब टोटल मिलकर हमारे तीन एटम लगे हमारे बनाने के लिए, तो हम इसको बोलेंगे ट्राई एटॉमिसिटी। ऐसे ही अगर कहीं दो एटम लगे बनाने के लिए, जैसे O2 में, तो उसको हम बोलेंगे डाई एटॉमिसिटी। ऐसे ही कहीं पर अगर हमारे तीन या तीन से ज्यादा, मोर देन थ्री अगर हमारे होंगे, तीन से ज्यादा, तो उनको हम बोलेंगे पॉली एटॉमिसिटी। जैसे एग्जाम्पल हमारा NH3 है, इसमें चार हमारे लगे हैं एटम्स हमारे परमाणु बनाने में, तो इसलिए हम इनको बोलते हैं पॉलीएटॉमिसिटी। हमारा दो डायटॉमिसिटी, या अगर हमारा एक लगा है तो उसको हम मोनो एटॉमिसिटी बोलते हैं। तो ये हमारा हो गया परमाणुता। अब हम इन्हीं चीज को आगे लेकर जाते हैं और हम बनाते हैं कुछ रासायनिक के सूत्र, जिसके लिए हमें बहुत सारी चीजें याद रखनी पड़ेंगी। तो अब हम उन चीजों को भी याद करते हैं धीरे-धीरे। तो सबसे पहले हम बनाते हैं अपने आयनों को, जिनको हम आयंस बोलते हैं। दो तरीके के आयंस होते हैं, कैटायन जो पॉजिटिव होते हैं और हमारे एनायन जो हमारे होते हैं नेगेटिव। अब इनमें क्या हमारे अंतर है, अब हम ये जानते हैं। हमें जब दो हमारे एलिमेंट को, तत्वों को मिलाना होता है रासायनिक संयोजन के तहत, तो ये आपस में एक दूसरे को इलेक्ट्रॉन देते हैं। जैसे हमने सोडियम क्लोराइड का हमने एक एक हमने मॉलिक्यूल या एक हमने कंपाउंड बनाया, तो इसमें कैसे बना, सोडियम ने कुछ इलेक्ट्रॉन दिए क्लोरीन को, जिससे इनकी दोस्ती हो गई, और क्लोरीन ने उतने ही इलेक्ट्रॉन अपने पास ले लिए, जिससे एक इनके बीच में एक बॉन्ड बन गया। तो इसी तरीके से जितने उन्होंने जो देता है इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है उसको बोलते हैं हम कैटायन, और जो हमारा एक्सेप्ट करता है उसके पास नेगेटिव चार्ज आ जाता है और उसको हम बोलते हैं एनायन। तो इन्हीं को मिलकर हम बोलते हैं आयंस, कैटायन और एनायन। जितने वो एक दूसरे को देंगे इलेक्ट्रॉन, तो उसी के आगे नंबर के आगे प्लस के आगे plus two, plus three, minus one, minus two, minus three, ऐसे ही वो नंबर जुड़ते चले जाएंगे। और इन्हीं नंबरों को हम बोलते हैं संयोजकता या फिर वैलेंसी। तो अब हम समझते हैं वैलेंसी के बारे में। तो वैलेंसी एक ऐसी क्षमता है, संयोजकता है, जिससे दो हमारे तत्व आपस में जुड़कर बनाते हैं, रासायनिक संयोजन से जुड़कर एक कंपाउंड बनाते हैं, उसको हम कहते हैं वैलेंसी। तो हम किसी किसी एलिमेंट्स की वैलेंसी याद कर लेते हैं, जैसे हाइड्रोजन की होती है हमारी वन, हीलियम की होती है एक नहीं, एक भी नहीं होती है, उसकी जीरो ही होती है, उसकी पूरा है बिल्कुल सब कुछ। लिथियम की होती है वन, हमारे जो जो इंपॉर्टेंट है हम वो याद रख लेते हैं। नाइट्रोजन की होती है थ्री, ऑक्सीजन की होती है टू, ऑक्सीजन की हमेशा एनायन है तो क्योंकि ये डोनेट, ये एक्सेप्ट करता है, इलेक्ट्रॉन लेता है। फ्लोरीन की होती है वन, माइनस वन, सोडियम हमेशा देता है, इसकी, इसकी होती है प्लस वन, मैग्नीशियम की होती है प्लस टू, ये दो इलेक्ट्रॉन देता है, एल्यूमिनियम की होती है प्लस थ्री। तो ये जो जरूरी जरूरी है एलिमेंट्स, उनकी हमें याद रखनी वैलेंसी बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसकी वजह से हम आपस में रासायनिक सूत्र को बना पाएंगे, जिनको हम कहते हैं केमिकल फॉर्मूला। तो अब हम केमिकल फॉर्मूला बनाते हैं। सबसे पहले हम बनाते हैं सोडियम क्लोराइड का केमिकल फॉर्मूला। सोडियम क्लोराइड का अगर नाम पूरा ऐसे आपको लिखने को आता है और आपने उसका फॉर्मूला बनाना है तो कैसे बनाते हैं? सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? सिंबल, फिर हम उनकी लिखेंगे वैलेंसी जो हमने याद कर ली है, और इनको हम क्रॉस करेंगे तो वन हमारा इसके यहाँ पर आ जाएगा और दूसरा वन यहाँ आ जाएगा, तो हमारा बन गया ये NaCl। इसी तरीके से हमारे और भी कंपाउंड बन सकते हैं, जैसे एल्यूमिनियम ऑक्साइड अगर हम लेते हैं, एल्यूमिनियम ऑक्साइड को हम फिर से सिंबल लिखेंगे, एल्यूमिनियम का Al, ऑक्सीजन का O, इसकी वैलेंसी होती है प्लस टू, इसकी वैलेंसी होती है माइनस, प्लस थ्री, इसकी होती है माइनस टू। तो अब हमारे सिंबल्स ये बन गए आकर, तो ये बन गया हमारा रासायनिक का सूत्र। तो हमें वैलेंसी याद रखनी पड़ेगी, हमें सिंबल याद रखने पड़ेंगे और हमें हमारा जो रासायनिक सूत्र है वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो आज की क्लास में हमने पढ़ा है सबसे पहले एलिमेंट्स के बारे में, तत्वों के बारे में, फिर ये जाना कि ये एलिमेंट्स जो हैं इनके अंदर सेम तरीके के हमारे परमाणु पाए जाते हैं और जो अलग-अलग तरीके के परमाणु पाए जाते हैं उनको हम कहते हैं कंपाउंड्स, और वो मॉलिक्यूल होते हैं क्योंकि इनको आपस में जुड़ना पड़ता है सो that कि वो एग्जिस्ट कर पाए हमारे पृथ्वी पर। फिर हमने थ्योरी जानी, फिर हमने काफी नियम पढ़े कि ये आपस में कैसे जुड़ते हैं, इनके अंदर क्या होता है, और हमने आयंस और वैलेंसी को मिलकर हमने एक फॉर्मूला बनाकर तैयार कर दिया। Thank you so much everyone.